नमस्कार दोस्तों, मैं निधि आपका अपने चैनल Nayi Chef में एक बार फिर से स्वागत करते हैं। तो Nayi Chef की आज नई स्पे, स्पेशल रेसिपी है mango phirni, जिसे आम की फिरनी भी बोलते हैं। यह खाने में जितना ज़्यादा टेस्टी लगता है, बनाने में उतना ही कम समय लगता है और स्पेशली ये पके हुए मैंगो से बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। आम की फिरनी बनाने के लिए सबसे पहले आप चावल को अच्छी तरीके से भिगो लीजिएगा। तो हम यहाँ पे आधा कप से ज़्यादा चावल लिए हैं, इसे अच्छी तरीके से भिगो लीजिएगा करीब आधा घंटा के लगभग। जब ये अच्छे से भीग जाएगा तब आप इसका पानी अलग कर लीजिएगा। अगर आप इसे भिगो के नहीं रखेंगे तो आपकी फिरनी अच्छी नहीं बनेगी। पानी निकालने के बाद इसे मिक्सी के जार में डालेंगे और उसके बाद इसे पीस लेंगे। इसका एक फाइन सा पेस्ट बनाना है। दरदरा बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ना एकदम ज़्यादा बारीक होना चाहिए। ऐसा रहे कि ये मतलब जब दूध में जाए तो ये अच्छी तरीके से घुल जाए। इस तरीके से हम इसे पीस लिए हैं। अब चलिए हम फिरनी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हम सवा लीटर के लगभग दूध ले लिए हैं, जिसे अच्छी तरीके से उबालेंगे। तो यहाँ पे एक टिप्स देना चाहेंगे दोस्तों, आप जब भी फिरनी बनाते हो या कोई खीर बनाते हो तो आप आप एक गहरा बर्तन लीजिए ताकि आप जब फिरनी बनाओ तो आपका दूध बाहर ना निकले। इसके बाद हम पीसे हुए चावल को डाल देंगे। चावल डालने के बाद एक और टिप्स है, जिसे चावल डालने के बाद इसे आपको कंटिन्यू चलाते रहना है, वरना जो आपके चावल हैं उसमें थक्के बन जाएँगे और ये आपकी फिरनी जो खीर है वो अच्छी नहीं बनेगी। चावल डालने के बाद करीब 20 मिनट तक आपको इसे अच्छे से पकाना है, तब फिरनी आपकी पूरी तरीके से रेडी हो जाएगी। तो इसे आपको कंटिन्यू चलाते रहना है। अभी आप देख सकते हो जो लम्स बना है, ये चावल जब हम चावल डाले थे उसे चलाए नहीं थे, उसके बाद बन गया था। तो ये गलती आप बिल्कुल मत करिएगा। उसके बाद इसमें हम चीनी ऐड कर देंगे। चीनी ऐड करने के बाद पाँच मिनट तक हम इसे पकाएँगे। तो आप अपने स्वाद के अनुसार चीनी इसमें ऐड करिएगा। अगर आप कम मीठा खाते हैं तो कम चीनी ऐड करिएगा। चीनी को डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिलाना है। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे छोटी इलायची का पाउडर, जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको टेस्ट पसंद है तो आप यूज़ करिएगा, खाने में टेस्टी लगता है। अब हम गैस को बढ़ दे, बंद कर देंगे। करीब 20 मिनट हो गया था और हमारी खीर जो है बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल गाढ़ी हो गई है। ठंडा होने के बाद ये और जमता है। चलिए अब हम आम का प्यूरी बना लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हम तोतापरी आम लिए हैं। आप कोई भी मैंगो ले सकते हैं, बट वो मीठे होने चाहिए। तो इस तरीके से इसको हम इसके जो अंदर के गूदे हैं उसको अलग कर लेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बन गया यहाँ पे आप देख सकते हैं। पेस्ट में भी बिल्कुल गाढ़ नहीं होना चाहिए, कोई भी छोटा सा पीस नहीं होना चाहिए, नहीं फिरनी में अच्छा नहीं होगा। इसके बाद यहाँ पे हम खीर ले लिए हैं, इसको हम इसमें ऐड करेंगे अच्छी तरीके से। अगर आपके पास प्यूरी कम है तो आप कम खीर में इसको मिलाकर इसका टेस्ट ले सकते हैं। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अगर आपको सर्व करना है तो आप आधा वाइट आधा मैंगो मिलाकर आप इसे इस तरीके से भी सर्व कर सकते हैं, उस तरीके से भी टेस्टी लगता है। इसकी वीडियो हमने चैनल पर पहले अपलोड कर चुके हैं। अब इसको ठंडा कर लेंगे, थोड़ी देर फ्रीज में रख देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए, क्योंकि फिरनी जो है ठंडी ठंडी ही अच्छी लगती है।
ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है, करीब दस मिनट तक हम इसे फ्रिज में रख दिए थे। अब चलिए इसे सर्व करते हैं। कोई भी डिश आप जब बनाते हो तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है उसका सर्विंग का, क्योंकि सर्विंग आपकी अगर अच्छी होगी तो वो अट्रैक्टिव लगेगा तो आपकी डिश अपने आप अच्छी लगने लगेगी। तो यहाँ एक बाउल में हम ले लिए थे खीर, उसके बाद इसमें छोटे छोटे आम के पीस डाल दिए थे। देन इसके ऊपर हम थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स डाल रहे हैं जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। उसके बाद हमें उसके ऊपर से केसर डाल रहे हैं जो कि देखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है फिरनी के साथ। अब हमारी मैंगो फिरनी जो है पूरी तरीके से रेडी है। आप देख सकते हैं देखने में कितनी ज़्यादा यम्मी लग रही है। Super delicious super yummy phirni जो है आप भी बनाकर घर पे इंजॉय कर सकते हैं। जब कोई गेस्ट आए तो आप इसे बनाइए, खिलाइए और इन्जॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा रेसिपी कैसी लगी।